अर्जुन अपने मूर्चा बांध कर डटे हुए धृतराष्ट संबंधियों को देखते हैं, फिर अपना धनुष उठाकर रिशिकेश श्री कृष्ण से कहते हैं, अर्जुन अर्थात अटल जो अपने स्थान से हटता नहीं, जिसका नाश नहीं हो सकता, श्री कृष्ण का एक नाम अचुत भी था, और अर्जुन अपने सार्थी से दोनों सेनाओं के बीच में जाने को कह रहे हैं, अर्जुन ने श्री कृष्ण को इसलिए चुना था, कि वो जानता था, कि जब साक्षाद भगवान उसके साथ हैं, तो मतलब धर्म उसके साथ है,